नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। दोस्तों यहाँ पे जो वीडियो आप थंबनेल देख पा रहे हैं और एक व्यक्ति का इमेज है, यहाँ पे जाना माना नाम है, जाना माना चेहरा, पूरे देश ही नहीं पूरी दुनिया में जाना माना चेहरा है, बिजनेसमैन gautam adani की बात कर रहा हूं मैं, है ना। सामने तस्वीर तो देख रहे हैं gautam adani। तो कोल से ग्रीन एनर्जी तक, कोयला से शुरू लेके शुरू करके ग्रीन एनर्जी तक कैसे बने gautam adani एशिया के रिचेस्ट पर्सन, इस पर बात करेंगे। कोल से सोलर, है ना, कोल से स्टार्ट करके ये सोलर तक चला गया। अडानी ग्रीन तो इन्हीं सोलर पर बेस्ड है इनका कंपनी। तो कैसे हुआ है 90.4 बिलियन डॉलर, ध्यान से सुनिए, 90.4 बिलियन डॉलर के साथ अब gautam adani एशिया के रिचेस्ट पर्सन बन गए। और इस आंकड़े के साथ अब उन्होंने अपना पोजीशन फोर्ब्स के top 10 richest person in the world में भी बना लिया है। ध्यान सुने, टॉप 10 रिचेस्ट पर्सन, वो भी कहाँ, एशिया के टॉप 10 पे, एशिया के सबसे तो बन गया उन्होंने, अडानी सबसे रिचेस्ट पर्सन बन गया और फोर्ब्स के टॉप 10 रिचेस्ट पर्सन वर्ल्ड में, एशिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में 10वां स्थान पे आ गया। जी हाँ, अब gautam adani का नेटवर्थ जो है मुकेश अंबानी से भी नहीं बल्कि फेसबुक के जो मार्क जुकरबर्ग है ना, उनसे भी ज्यादा हो गया है। सोच लीजिए, अभी 2 साल पहले की बात करें, मार्च 2020 के आसपास की अगर बात करें तो gautam adani का नेटवर्थ जानते हैं कितना था? सिर्फ 4.91 बिलियन डॉलर। कितना, ध्यान से सुनिए, 4.91 बिलियन डॉलर था। और अभी कितना है? अभी है 90.4 बिलियन डॉलर। अब आप सोच सकते हैं कितना ज्यादा हो गया। अब आप सोच रहे होंगे कि जब मार्केट दिन पर दिन नीचे गिर रहा है, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे, नीचे ही ज्यादातर चल रहा है, तो अडानी और अंबानी का अंपायर दिन दुनी रात चौगुनी कैसे तरक्की कर गया, है ना। वो भी ऐसा कि सिर्फ 2 साल में ही gautam adani का नेटवर्थ जो है एकदम 1800%, कितना, 1-2% नहीं, 10% नहीं, 100% नहीं, 1800%, 1800% बढ़ गया है। तभी तो 4.91 बिलियन डॉलर से 90.4 तक का सफर तय कर लिया है अडानी और अडानी एम्पायर, ध्यान से, है ना। तो आइए देखते हैं कि कैसे कोल माइनिंग, इलेक्ट्रिसिटी, एफएमसीजी और पोर्ट से लेके अडानी ने अपना expansion, data centre, airport management और अब ग्रीन एनर्जी और सोलर एनर्जी में भी क्या-क्या किया, जिसके कारण, जिसके बूस्ट के वजह से आज अडानी ने अंबानी को भी मात दे दिया। और आगे चल के हो सकता है रिलायंस के लिए एक बहुत बड़ा कंपटीशन, आगे तो कंपटीशन तो वो दे ही रहे हैं, और भी ज्यादा कंपटीशन वाला चीज रिलायंस के लिए खड़ी कर सकते हैं gautam adani, आपको ध्यान देना होगा। तो इस पर बात आगे करें तो कैसे ये धीरे धीरे आगे बढ़े, इस बारे में थोड़ा थोड़ा चर्चा कर ले। एक दो बार तो ये मरने से भी बचे, एक बार तो किडनैप होने से बचे, एक बार ताज होटल में फंस गए थे, वहां पे जब आतंकियों ने हमला कर दिया था वो अजमल के साथ, तब भी ये वहीं थे, तब भी ये वहीं थे, ताज होटल में थे। तो कैसे कैसे तो दो बार तो ये मौत के मुंह से भी बचे और आज जो है तो वर्ल्ड के टॉप 10 रिचेस्ट पर्सन में शामिल हो गए।
तो आपको बता दूं कि वर्ल्ड में और स्पेसिफिकली ऑस्ट्रेलिया में adani power ग्रुप और गौतम अडानी कोल मैग्नेट के नाम से काफी फेमस, रादर इंफॉर्मेशन इंफॉर्मे माने फेमस है। कोल किसके नाम से? ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज्यादा ये कोयला खदान के मालिक शायद यही हैं, गौतम अडानी ही है। और adani power, अडानी ग्रुप, ये सारे ऑस्ट्रेलिया में ज्यादा इनका बिजनेस है, पकड़ है कोयला के मामले में, तो काफी फेमस है। इसकी शुरुआत भी हुई थी 2010 में, जब अडानी ने केमिकल माइन प्रोजेक्ट खरीद लिया था। ठीक है, केमिकल माइन प्रोजेक्ट खरीद लिया था कोल प्रोडक्शन के मकसद से। कहां? तो 2010 में। कब किया है? तो 2010 में। चार साल रुके रहने के बाद जब 2014-15 में अडानी ग्रुप को 60 million ton per year coal production का अप्रूवल मिला। कितना? 2014 2010 में कंपनी को किया, खरीदा, और उसके बाद 2014-15 में इनको एक 60 million ton per year coal production का अप्रूवल मिला। क्लियर हो गया? तो अप्रूवल मिला तब क्लाइमेट चेंज और ग्रीन एक्टिविटीज ने काफी आ, क्या कहते हैं, विरोध किया एक तरह का कि भाई ये तो क्या हो रहा है, पर्यावरण प्रदूषित होगा तो ये होगा तो दिस होगा तो डेट होगा, जैसा कि आदत होता है वो पर्यावरण को लेके हो हल्ला करना, वो कर रहे थे, है ना। उसके बाद ग्रीन एनर्जी में भी उसी तरह का हो गया। यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया में स्टॉप अडानी का मूवमेंट भी चलने लगा, कैंपेन भी चला दिया। हाँ, वहाँ का जो एक्टिविस्ट था सब लेके आम आदमी सभी जगह जो है उस कैंपेन में जुड़ने लगे, स्टॉप अडानी स्टॉप अडानी करके कैंपेन जुड़ने लगे। अडानी को 2019 में कोल प्रोडक्शन का परमिशन तो मिला, लेकिन आज भी आज भी ऑस्ट्रेलिया में ये प्रोटेस्ट चालू है, स्टॉप अडानी। कौन सा प्रोटेस्ट? अडानी को भगाने के लिए ऑस्ट्रेलिया में ये प्रोटेस्ट चालू है। प्रोडक्शन का मिल गया, लेकिन फिर भी लोगों में अंदरूनी रूप में वो चल रहा है प्रोटेस्ट। तो और ये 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 सब कैसे, ये आप ध्यान दीजिएगा कि क्लाइमेट एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग ने भी 2020 में अडानी के अगेंस्ट इसी प्रोजेक्ट को लेके प्रोटेस्ट किया था। जन ये एक आप मैगजीन सब में, अखबार सब में भी पढ़े होंगे। तो ये प्रोटेस्ट का जो बाद भी अडानी ग्रुप ने अपना ध्यान रिन्यूएबल एनर्जी पे लगाया और 2015 के शुरुआत में ही अडानी एनर्जी लिमिटेड को इनकॉर्पोरेट किया। 2015 में किसको? अडानी ग्रीन एनर्जी, जिसका शेयर आप अडानी ग्रीन के नाम से देखते होंगे, चालीस रुपया से शुरू होके 2000 के भाव तक चला गया। शुरुआत से ही ये कंपनी वाइन विंड पावर, वो विंड पावर वो हवा वाला ना होता है, विंड पावर प्रोजेक्ट में लगी हुई है और अब सोलर पावर में भी घुस गया, सोलर पार्क में घुस गया, हाइब्रिड पावर में भी चला गया। पूरे तरीके से ये अडानी ग्रीन जो है उतर गए। बहुत बढ़िया। शायद गौतम अडानी अब अपनी छवि, उसको नहीं कहते हैं मतलब इमेज, हाँ, गौतम अडानी शायद अपनी छवि सुधारना चाहते थे और अपने आप को कोल मैग्नेट नहीं बल्कि क्लीन और ग्रीन एनर्जी के नजरिए से देखना पसंद करना चाहते थे। आखिर ग्लोबल लेवल पे बदनामी जो हो रही थी, है ना, ग्लोबल लेवल पे क्यों नहीं वो ऑस्ट्रेलिया में उतना प्रोटेस्ट हो गया वगैरह, वहां से भगाने के लिए स्टॉप अडानी कैंपेन चल गया। तो ये सबको छवि बदलने के लिए उन्होंने कोल से कहाँ शिफ्ट कर गया, इस पर, सोलर पर, और अपने आप को छवि बोला कि भाई हम पर्यावरण के साथ हैं, मिलके चलेंगे। तो बहुत इसको करना भी था, मजबूरी भी हो गई थी इनके साथ। तो ये इस सेक्टर में एंट्री कर, कर लिया, इनका मकसद यही था। तो आज अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड यानी कि AGL world का लार्जेस्ट सोलर पावर डेवलपर है। आपको ये पता होना चाहिए कि अडानी ग्रीन एनर्जी वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर पावर डेवलपर है। इस कंपनी ने मई 2020 में 6 बिलियन डॉलर का solar energy corporation of India का बिड जीता, जिसके चलते अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड अब 8000 मेगावाट फोटोवोल्टिक पावर प्लांट बनाएगा। इसके अलावा 2018 और 2019 में भी अडानी ग्रीन एनर्जी ने काफी प्रोजेक्ट और कंपनी भी एक्वायर किया, जैसे कि एस्सेल ग्रुप को सोलर पावर पोर्टफोलियो में खरीद लिया, 2205 मेगावाट प्लस 408 मेगावाट जो कंस्ट्रक्शन के बाद अडानी ग्रीन के वो हवा वाला जो होता है ना, अडानी ग्रीन वो विंड पावर हाँ के हवाले आ जाएगा। और वो कौन सा कोडंगल पार्क था sir, Kodangal solar park private limited, उसको भी अडानी ग्रुप ने एक्वायर कर लिया था, पूरे तरीके से खरीद लिया था, माने एक्वायर करने में आगे रहे। देश के प्रधानमंत्री के तरफ से gautam adani भी अब क्लीन और ग्रीन एनर्जी का विजन रखने रख रहे हैं और उनका गोल है कि 2030 तक उनकी कंपनी लार्जेस्ट ग्रीन प्लेयर बन जाए। बीच में हल्ला भी सुना होगा आप लोगों ने कि gautam adani को प्रधानमंत्री मोदी का सपोर्ट है, फलाना ढेकाना, ऐसे बहुत सारे फेसबुक और व्हाट्सएप पे जो चलते हैं, फेसबुक व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाला सब आदमी सब ऐसे करते रहता है, तो वो सब चल रहा था, तो हो रहा होगा, कुछ हो रहा होगा, हमको पता नहीं, लेकिन ऐसा सुनने में आया था कि ऐसे ऐसे हवाबाजी चल रहा है। उन्होंने वादा भी किया है, कौन, gautam adani ने, कि 2030 तक अपनी कंपनी की रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी 45 गीगावाट तक बढ़ा देंगे और 20 बिलियन डॉलर भी इन्वेस्ट करेंगे ताकि वो अपना सोलर मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी बढ़ाकर दो गीगावाट, दो गीगावाट पर ईयर कर सके 2022 से 23 तक में, इनका ये टारगेट है। इसके अलावा अडानी ग्रुप ने साउथ कोरियन कंपनी पोस्को से भी आ, हाल में 5 बिलियन डॉलर का जो है टाई अप किया है ताकि वो गुजरात में green environmental friendly integrated steel mill बना सके। लेकिन क्रिटिक्स वो जो है ना, मतलब पीछा नहीं छोड़ता है, वो कुछ चीज़ें होती है जो कि उसको कर रहे हैं। लेकिन क्रिटिक्स का जो है मानना है कि gautam adani का राइज सिंबॉलिक है एक ऐसे सिस्टम के साथ जहां पावर सिर्फ कुछ लोगों के पास ही होता है। जो अभी मैंने कहा ना कि फेसबुक और व्हाट्सएप ऐसे चले थे कि कुछ लोगों का खास सपोर्ट है, बड़े बड़े लोगों का इनको सपोर्ट मिलता है, इस वजह से ऐसे हो जाते हैं, ऐसे पैसा बना रहे हैं, इन्हीं का पैसा बनता है, ऐसे ऐसे बहुत सारा चला था। आपको याद होगा जब 2018 में छह एयरपोर्ट के प्राइवेटाइजेशन की बात हुई तो, तो इंडियन गवर्नमेंट ने एक रूल को रिलैक्स किया था जिसके चलते वो कंपनीज भी बीड कर सकती थी जिन, जिनका इस सेक्टर में कोई एक्सपीरियंस नहीं था। और हम सभी को पता है कि इन छह के छह एयरपोर्ट का क्लियर विनर कौन थे, अडानी साहब।
है ना। अडानी ग्रुप ने सारे एयरपोर्ट का, अच्छे एयरपोर्ट का ये बिड जीत गए ये, और जिसका संचालन यही करते हैं, जिसका एयरपोर्ट का चलाने में जीरो एक्सपीरियंस है, कहाँ कोयला में काम, कहाँ एनर्जी में काम, कहाँ पावर में काम, कहाँ वो एयरपोर्ट सब प्रबंधन, तो दो अलग चीज़ है ना, लेकिन फिर भी इनको मिला तो कुछ तो रीजन होगा, तो वो सब चल रहा होगा। और ऐसे ही रातों रात अडानी देश के लार्जेस्ट एयरपोर्ट ऑपरेटर बन गए तुरंत। इसके अलावा जब 2019 में गवर्नमेंट के टर्म खत्म होने ही वाला था, तब न्यू दिल्ली में ने अडानी को के क्या कहते हैं वो गोड्डा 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 को ग्रीन लाइट देकर आ, उसके स्पेशल इकोनॉमिक जोन यानी एसईजी में ले लिया। हम सभी को पता है एसईजी का डिजिग्नेशन के साथ मिलता है ढेर सारा टैक्स बेनिफिट। ये आपको नहीं पता हो, मैं बता दे रहा हूँ। जैसे उसका डिजिग्नेशन मिलता है एसईजी का ना, तो उसमें बहुत सारा टैक्स बेनिफिट मिल जाता है। तो अब अडानी के पास एक नहीं बल्कि दो पार्ट्स हैं जो एसईजी में आते हैं। बिसाइड्स हाल हाल ही में बजट 2022 में एक पॉलिसी चेंज सुनने में आया। क्या आया? वो ये है कि डाटा सेंटर और एनर्जी स्टोरेज सिस्टम, ये सुना होगा एफएम साहब ने कहा था कि डाटा सेंटर और एनर्जी स्टोरेज सिस्टम को अब, अब से इंफ्रास्ट्रक्चर में कंसीडर किया जाएगा। इस अनाउंसमेंट इस अनाउंसमेंट के वजह से एक फायदा हुआ है, आपको नहीं मतलब वो सारी कंपनीज को हुआ है जो डाटा सेंटर बनाए गए, क्योंकि अब उनको क्रेडिट फैसिलिटी और लोन्स का लाभ भी मिल जाएगा। तो ये सारी चीजें जो है ना, आपको ये समझना होगा कि मेहनत तो करना ही पड़ता है सबको, लेकिन कहीं कहीं कुछ सपोर्ट भी रहता है लोगों का। और सपोर्ट अगर आप काम करने जाएंगे तो कोई ना कोई आपको सपोर्ट करेगा या कोई विरोध करेगा, तो सबको दरकिनार करते हुए कैसे कैसे देखिए आदमी कहाँ कहाँ से दो बार जान बच गया, मरने से बचे, दो बार वो किडनैप होते बच गए, आतंकवादी हमला में बच गए, कोयला से प्रोटेस्ट शुरू हुआ वहाँ ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ से एनर्जी में आए, एनर्जी से एयरपोर्ट में आ गए, कहाँ कहाँ से आया। तो एज ऑफ now आप समझिए कि अंबानी और एयरटेल के सुनील मित्तल हैं जो, तो ये क्या कहते हैं उसको, आ, उसके बाद यही अडानी का नाम सुनते थे देश में, है ना। तो इसके बाद क्या है कि हम सभी को पता है कि अडानी का जो मेटोरिटिक राइज तब से शुरू हुआ है जब से उन्होंने गुजरात के सीएम नरेंद्र मोदी को सपोर्ट करना शुरू किया। यही बात जो अभी मैं अभी थोड़ा देर पहले बोला तो ये चीज़ें आपके दिमाग में आया होगा। और आज गौतम अडानी इतनी ऊंची उड़ान भर रहे हैं कि आज भी वो माने क्या कहते हैं, जो चीज छूते हैं सोना बन जाता है, और क्या बता सकते हैं। बस वही कह कि कोयला छुए तो सोना बन गया, ग्रीन एनर्जी छुए तो सोना बन गया, मतलब कहने का मतलब एकदम भागे जा रहा है। तो rise and rise of Gautam Adani ये इनडायरेक्टली दर्शाता है कि अगर कोई बिजनेस ग्रुप एक फ्यूचर पीएम प्रोस्पेक्ट को सपोर्ट करता है तो आगे जाके वो एक सुपर पावर बन सकता है। बात समझ रहे हैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि फ्यूचर पीएम प्रोस्पेक्ट को सपोर्ट करता है तो वो एक सुपर पावर बन सकता है। क्या ये इंडियन डेमोक्रेसी के लिए अच्छा है? आप लोग जवाब दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। और क्या ये सही है कि भाई हम किसी पार्टिकुलर आदमी को सपोर्ट करते जाएं और उसका यूज़ करें फिर जाके अपने बिजनेस में, तो क्या ये इंडियन पॉलिटिकल के सही है या नहीं है? आपके कमेंट का ऐसे मुझे इंतजार रहेगा। तो उम्मीद है ये जो डेटा मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया कि 4.91 बिलियन डॉलर से 90.4 बिलियन डॉलर तक पहुंच गए, कैसे कैसे करके पहुंच गए, ये सारे डेटा आप लोगों को पहले शायद उम्मीद ना हो कि पता ना हो, मैंने आपको जानकारी दिया है, तो उम्मीद है ये पसंद आया होगा ये छोटी सी जानकारी इनके बारे में। और ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।